tspsc के पेपर लीक मामले ने ली युवक की जान, RS Praveen Kumar ने उठाई बड़ी मांग। जी हाँ दोस्तों, आपने बिल्कुल सही सुना। मैं हूं पराग महेंद्र, आप देख रहे हैं nationalchaupal। देश में बड़े पैमाने पर जनसंख्या के मुताबिक आधे से ज्यादा फीसदी युवा रहता है और इसका नतीजा भी ये देखने को मिला है कि देश में बेरोजगारी के तमाम जो आंकड़े हैं वो आसमान छू रहे हैं, जिसका असर पूरे देश में खासतौर पर बड़े पैमाने पर देखने को मिल रहा है। और बता दें कि खबर निकल कर आ रही है तेलंगाना से, जहां पर तेलंगाना में लगातार tspsc के पेपर लीक के मामले को लेकर लगातार बड़े-बड़े आंदोलन किए गए, लेकिन उसके बावजूद भी इसका सही मायने में कोई संज्ञान नहीं लिया गया। जिस प्रकार तेलंगाना के अंदर केसीआर की बीआरएस पार्टी की सरकार चल रही थी, अब वर्तमान स्थिति में Congress की सरकार तेलंगाना में है और इस पूरे मसले को लेकर tspsc के पेपर लीक मामले को लेकर सकारात्मक कहने की कदम केसीआर की चलने वाली बीआरएस पार्टी के माध्यम से बिल्कुल भी नहीं देखा गया। अब Congress की सरकार तेलंगाना के अंदर में है, खासतौर पर पेपर लीक मामले को लेकर क्या कुछ निर्णय आएगा ये तो वक्त ही बताएगा, लेकिन एक मसला कहने के सामने निकल कर आ रहा है जिसको लेकर बहुजन समाज पार्टी के तेलंगाना के प्रदेश अध्यक्ष डॉक्टर RS Praveen Kumar ने एक बड़ी मांग की है। आखिर क्या है और RS Praveen Kumar ने इस पूरे मसले को लेकर किस प्रकार अपनी बड़ी प्रतिक्रिया दी है, और प्रतिक्रिया जानने समझने की कोशिश करेंगे, रूबरू करेंगे कि आखिर tspsc के पेपर लीक मामले को लेकर कैसे बहुजन समाज के युवा को अपने जान से हाथ धोना पड़ा। तेलंगाना में बेरोजगारी की आत्महत्याएं नहीं रुक रही है। tspsc पेपर लीक की श्रृंखला के कारण मानसिक रूप से खुद को बलिदान करने वाले बेरोजगार भूक्या विनय वा-, विनय नाइक के, अ, गृहनगर दोनारकला मंडल के एरामट्टी थांडा गए और मृतक के परिवार के सदस्यों को से मुलाकात की। मृतक की मां पर्णकुट्टी में रहकर अकेले ही बच्चों को पढ़ाती थी, लेकिन अंततः विनय की मौत हो गई। तो इस ट्वीट के जरिए डॉक्टर RS Praveen Kumar ने बताया कि किस प्रकार tspsc के पेपर लीक मामले की श्रृंखला में कहने के बहुजन समाज से आने वाले भुक्या मेटी उकई को अपने जान से हाथ धोना पड़ा है। किस प्रकार उन्होंने, अ, डिप्रेशन में आकर तमाम तरीके से इस प्रकार का कदम उठाया या फिर उनकी, अ, मौत हो जाती है। इतना ही नहीं तो उन्होंने बताया कि किसी दैनंदिन परिस्थिति से उनका जो परिवार है वो जूझ रहा था।
आर्थिक लगातार समस्या बरकरार थी और ख़ासतौर पर उनका ये कहना है कि जो मृतक है जिनकी जिनका मृत्यु हुई है, उनकी जो माँ है वो अपने बच्चों को पालने का काम करती थी, उनको पढ़ाती थी। लेकिन अब अंततः जो विनय है जिनकी मौत हो चुकी है, अब उनके मौत होने के बाद में उनके परिवार का क्या होगा, ये तमाम बड़े सवाल doctor RS Praveen Kumar इनके माध्यम से उठाए गए हैं। मानसिक कहने के रूप से वो खुद को अपने बलिदान दे चुके थे, तमाम डिप्रेशन में जा चुके थे। ये तमाम बातें doctor RS Praveen Kumar के माध्यम से कही गई है। आके आर आगे आगे RS Praveen Kumar ने क्या कुछ कहा, उनका ये कहना है कि Congress सरकार को राज्य में बेरोजगारी की आत्महत्या रोकने के लिए युद्ध स्तर पर tspsc को शुद्ध कराना चाहिए। bsp की मांग है कि नौकरी की सूचनाओं के लिए जॉब कैलेंडर प्रकाशित कर बिना ही किसी लीकेज के पारदर्शिता तरीके से नौकरी भरी जाए। तो यहाँ पर तमाम बड़ी बातें doctor RS Praveen Kumar ने उठाई है। उनका साफ तौर पर Congress की सरकार को ये कहना है जो तेलंगाना के अंदर में चल रही है कि पारदर्शिता के आधार पर ये पूरा का पूरा tspsc का मामला होना चाहिए, पूरी तरीके से परीक्षा होनी चाहिए और रिजल्ट के अंदर में भी तमाम उसी प्रकार की चीज़ें हो जिसके आधार पर यह अनुमान लगाया जा सके कि पारदर्शिता के आधार पर तमाम चीज़ें की है। और उनकी बड़ी मांग ये भी है कि जॉब कैलेंडर से तमाम जो प्रकाशित किया जाए सूचनाएं, जिसके आधार पर यह समझा जाए कि सही मायने में इसमें किसी भी तरीके से कोई धांधली नहीं की गई है। तो तमाम बड़ी बातें doctor RS Praveen Kumar के माध्यम से की गई है। tspsc का मामला लंबे समय से तेलंगाना के अंदर में चल रहा है, जिसका बड़ा असर तेलंगाना के तमाम जो युवा है, जो कहने के बेरोजगार है, उनकी ज़िंदगी के अंदर में पड़ पाया है। कई काफ़ी लोगों ने इसके इसमें अपने करियर को जो दाव लगाया था, जो आखिरी वर्ष था, ऐसे कई लोगों की जिंदगी तक इस tspsc के मसले को लेकर बर्बाद हो चुकी है। तमाम लोगों के सपने टूट चुके हैं। लेकिन आने वाली जो अभी Congress की सरकार तेलंगाना के अंदर में जो चल रही है, इस सरकार के चलते tspsc के इस मामले पर क्या कुछ संज्ञान लिया जाता है, क्या पारदर्शिता के आधार पर तमाम चीज़ों में परिवर्तन देखा जाएगा, या फिर केसीआर के माध्यम से चलने वाली बीआरएस सरकार के मुताबिक ही ये भी Congress की सरकार इसी तरीके से इस मसले को जारी रखेगी। आने वाला समय ही इस पूरे मसले को लेकर वह प्रतिक्रिया होगी, प्रतिक्रिया देखने को मिलेगी और तमाम चीजें सच सामने निकल कर आएगा। इस पूरे मसले को लेकर क्या आपकी राय है, प्रतिक्रिया क्या है, प्रतिक्रिया लिखकर जरूर बताएं। और doctor RS Praveen Kumar ने बहुजन समाज पार्टी के माध्यम से तमाम जो बड़ी मांगे की है, इस मांगों को लेकर भी क्या राय है उसे भी हमें जरूर साझा करें। मिलते नए वीडियो में, तब तक के लिए जय भीम, जय भारत।
बहुजन विचारधारा को घर घर तक पहुंचाने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और बेल आइकन की घंटी दबाना ना भूलें।